नमस्कार दोस्तों, I hope आपकी तैयारी काफ़ी बेहतर चल रही होगी। तो आपके तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए आज के वीडियो में हम लोग करेंगे practice set four UP police constable exam के लिए जनरल नॉलेज यानी सामान्य ज्ञान। तो चलिए दोस्तों, आज के सबसे पहले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, मालविकाग्निमित्रम किसने लिखा था? क्वेश्चन नंबर वन है, मालविकाग्निमित्रम किसने लिखा था? ऑप्शन ए देखिएगा भास ने, बी है कवि राय ने, सी है बाणभट्ट ने और डी है कालिदास ने। तो क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी जो मालविकाग्निमित्रम है वो कालिदास की रचना है। हालांकि कालिदास की और भी रचनाएं हैं, मालविकाग्निमित्रम, अभिज्ञान शकुंतलम, मेघदूतम, कुमार सम, कुमार संभवम, ये सब क्या है, कालिदास की रचनाएं हैं। और कालिदास किसके दरबार में रहते थे? तो कालिदास आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए तो कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के दरबार में रहते थे। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के दरबार में रहते थे, उनके नवरत्नों में से एक थे। और आपसे क्वेश्चन में पूछ लिया जाए कि किस गुप्त शासक के दरबार में नवरत्न रहते थे, तो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के दरबार में। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू देखिएगा, गुप्त साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक कौन थे? गुप्त साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक कौन थे? ऑप्शन ए देखिएगा चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, ऑप्शन बी है समुद्रगुप्त, सी है श्रीगुप्त और डी है घटोत्कच। तो क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी गुप्त साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक श्रीगुप्त को ही माना जाता है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, बंगाल सती अधिनियम, बंगाल सती अधिनियम अठारह सौ उनतीस किस गवर्नर जनरल किस गवर्नर जनरल द्वारा लागू किया गया था? ऑप्शन ए देखिएगा दोस्तों सर हेनरी हार्डिंग, बी है लॉर्ड विलियम बेंटिक, सी है एडवर्ड लॉ और डी है विलियम बटरवर्थ बेले। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा सती प्रथा को अवैध घोषित कर दिया गया था। किसके प्रयास से? तो राजा राम मोहन राय, एक समाज सुधारक हैं राजा राम मोहन राय, उन्हीं के प्रयास से लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा सती प्रथा को अवैध घोषित कर दिया गया था। कब? तो 4 दिसंबर अठारह सौ उनतीस को, 4 दिसंबर अठारह सौ उनतीस को। अगर आप मेरा सती प्रथा वाला वीडियो नहीं देखे होंगे तो जरूर देखिएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर पे। 1905 में बंगाल के विभाजन का आदेश किसके द्वारा दिया गया था? 1905 में बंगाल के विभाजन का आदेश किसके द्वारा दिया गया था? ऑप्शन ए देखिएगा लॉर्ड कर्जन के, बी है लॉर्ड माउंटबेटन के, सी है लॉर्ड लिनलिथगो के और डी है लॉर्ड मैकाले के। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी लॉर्ड कर्जन के। और लॉर्ड कर्जन ने क्या किया था? लॉर्ड कर्जन के समय में क्या हुआ था? बंगाल का विभाजन हो गया था। और इसका टाइम पीरियड क्या है? अठारह सौ निन्यानवे से लेकर के अठारह सौ निन्यानवे से लेकर के उन्नीस सौ पाँच में। और इसी उन्नीस सौ पाँच में क्या हुआ था? बंगाल का विभाजन हो गया था लॉर्ड कर्जन के आदेश पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। ऑप्शन ए देखिएगा अठारह सौ बयासी में, बी है अठारह सौ चौरासी में, सी है अठारह सौ पचासी में और ऑप्शन डी है अठारह सौ नवासी में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। कहाँ पे? तो बम्बई में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में। कहाँ पे? गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में। और और इस अधिवेशन के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो W C Banerjee. W C Banerjee पूरा नाम हो जाएगा इनका व्योमेश चंद्र बनर्जी। और क्वेश्चन आपसे एक पूछा जाता है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से निकल कर आता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन है? तो एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, शॉर्ट नाम है इनका ए ओ ह्यूम। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन पे, साइमन कमीशन किस वर्ष भारत में प्रथम बार आया था? ऑप्शन ए देखेंगे 1925 में, बी है 1926 में, सी है 1919 में और डी है 1928 में। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number D. Option number D, यानी जो साइमन कमीशन है वो भारत में कब आया था? तो 1928 में आया था। इसका गठन कब हुआ था? इसका गठन 1927 में हो गया था और 1928 में इसने भारत आया था। आगे देखेंगे question number eight, question number seven छूट गया, क्वेश्चन नंबर सिक्स है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, करो या मरो का नारा किसने दिया? कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, छोटे छोटे एग्जाम में आता रहता है क्वेश्चन। ऑप्शन ए देखेंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा, बी है जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, सी है सुभाष चंद्र बोस के द्वारा और डी है महात्मा गांधी के द्वारा। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन के समय, भारत छोड़ो, भारत छोड़ो आंदोलन के समय क्या किए थे? एक नारा दिए थे, करो या मरो। और भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था दोस्तों? तो 1942 में हुआ था। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, निम्नलिखित में से किस नेता को नेताजी कहा जाता है? निम्नलिखित में से किस नेता को नेताजी के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए देखिएगा गोपाल कृष्ण गोखले, बी है सुभाष चंद्र बोस, सी है मोहम्मद अली जिन्ना और डी है महात्मा गांधी। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इन सुभाष चंद्र बोस को नेताजी के नाम से जाना जाता है, जैसे कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस। अगला क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर दस, चौरी चौरा भारत के किस राज्य में है? चौरी चौरा भारत के किस राज्य में है? ऑप्शन ए देखिएगा महाराष्ट्र में, बी है उत्तर प्रदेश में, सी है गुजरात में और डी है बिहार में। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, ये जो चौरी चौरा है वो भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। कहाँ पे? गोरखपुर के समीप, गोरख गोरखपुर के समीप स्थित है।
क्या हुआ था यहाँ पे? कहीं कहीं चार मिलता है, कहीं कहीं पाँच मिलता है, दोनों डेट लिखते हैं, जो भी आपको ऑप्शन में दिखे वही लगाकर चले आइएगा। तो चार फरवरी या पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को क्या हुआ था? चौरी चौरा हत्याकांड हुआ था, जिसकी वजह से महात्मा गांधी ने क्या किए थे? असहयोग आंदोलन को वापस ले लिए थे। ये कहाँ पे है? तो चौरी चौरा उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के समीप है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर अलेवन, मौर्यकालीन भारत में, मौर्यकालीन भारत के विवरण वाली इंडिका, इंडिका का लेखक कौन थे? देखिए क्वेश्चन को घुमा दिया है, यह क्वेश्चन आया था यूपी पीईटी में पूछा गया था क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन देखिए घुमाया कैसे, यहाँ पे सिंपल में भी पूछा जा सकता था इंडिका का लेखक कौन थे, लेकिन नहीं, मौर्यकालीन भारत के विवरण वाली इंडिका का लेखक कौन थे? ऑप्शन ए देखिएगा मेगास्थनीज, बी है फाह्यान, सी है वेनसांग और डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर अलेवन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी मेगास्थनीज की रचना क्या है? इंडिका है। और मेगास्थनीज किसके दरबार में आया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। फाह्यान किसके दरबार में आया था? तो फाह्यान चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के दरबार में आया था, यानी गुप्त शासक के दरबार में आया था। ह्वेनसांग किसके दरबार में आया था? ह्वेनसांग आया था दोस्तों हर्षवर्धन के शासनकाल में, हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था ह्वेनसांग। फाह्यान और ह्वेनसांग क्या है? दोनों चीनी यात्री हैं। फाह्यान ने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है फो क्यूकी और ह्वेनसांग ने भी एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है सी यूकी। ये सब पूछा जा चुका है आपसे। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर बारह, त्रिपिटक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? नोट लगाइएगा इस क्वेश्चन के आगे, बौद्ध बौद्ध धर्म से संबंधित क्वेश्चन है। ऑप्शन ए देखिएगा जैनियों से, ऑप्शन बी है बौद्धों से, ऑप्शन सी है सिखों से और ऑप्शन डी है हिंदुओं से। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी जो त्रिपिटक है वो किससे संबंधित है? तो बौद्धों से संबंधित है। और तीन पिटक हैं, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। लिख देते हैं सुत्त पिटक, विनय पिटक और ये पी है, विनय पिटक और अभिधम्म, अभिधम्म पिटक। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह, बुद्ध को महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? बुद्ध को, गौतम बुद्ध को महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? महापरिनिर्वाण का मतलब दोस्तों जानिए, महापरिनिर्वाण का मतलब होता है मृत्यु, यानी मृत्यु को बौद्ध धर्म के इतिहास में महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए देखिएगा बोध गया में, बी है कुशीनगर में, सी है राजगृह में और डी है वैशाली में। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी गौतम बुद्ध को महापरिनिर्वाण मल्लों की राजधानी, उस समय किसकी राजधानी हुआ करती थी? तो मल्लों की राजधानी कुशीनगर में हुआ था। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर बोध गया में थोड़ा सा आपकी जानकारी के लिए बता दें, बोध गया में क्या हुआ था, इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। राजगिरी में क्या किए थे, राजगिरी में भी भ्रमण किए थे, वैशाली में भी भ्रमण करने गए थे। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, लौह और रक्त की नीति किसने अपनाई? नोट लगाई गई इस क्वेश्चन के आगे, बहुत पूछा जाता है। ऑप्शन ए देखिएगा बलबन ने, बी है अलाउद्दीन खिलजी ने, सी है मोहम्मद बिन तुगलक ने और डी है बाबर ने। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी लग लौह और रक्त की नीति अपनाने वाला कौन शासक है, तो बलबन है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हुमायूं नामा के लेखक कौन थे? हुमायूं नामा के लेखक कौन थे? ऑप्शन ए देखिएगा हुमायूं यानी स्वयं हुमायूं, बी है गुलबदन बेगम, सी है इनायत खान और डी है अहमद यादगार। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B, option number B यानी हुमायूं नामा का लेखक कौन है? गुलबदन बेगम है। गुलबदन बेगम है कौन? तो हुमायूं की बहन, बाबर की पुत्री और अकबर की बुआ, अकबर की बुआ। तो अकबर के ही कहने पे, अकबर के ही कहने पे हुमायूं का लड़का कौन है? अकबर है। तो अकबर के ही कहने पे गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा की रचना की थी। तो आज का क्वेश्चन यहीं पे कंप्लीट होता है। पंद्रह क्वेश्चन, धीरे धीरे क्वेश्चन को और बढ़ाया जाएगा। पंद्रह से पच्चीस होगा, पच्चीस से पचास होगा, पचास से सौ होगा, सौ से पाँच सौ होगा। मैराथन क्लास भी चलेगा, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, हमें सलाह सुझाव जो भी हो आप हमें देते रहिए। किस तरह के आपको क्वेश्चन चाहिए, किस टॉपिक पे चाहिए, कौन सा टॉपिक आपका वीक है, मैं सब कराऊंगा आपको। तो वीडियो आज का कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा, और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।